हेलो दोस्तो आपका स्वागत एक नए वीडियो में आज की इस वीडियो में आपको बताना रहा हूँ आई क्यूल 12 5G में किस तरह से एप कलोन बना सकते है अपने मोबाइल में नमस्कार दोस्तो मैं हूँ रोज जैस्वाल आप देख रहा हूँ चलिए मैं अपने मोबाइल के सेटिंग पहले एक बर ओपन कर लेता हूँ यह रहा हमारा सेटिंग और फिर सलाइट करते हुग आपको नीचे की तरफ आना है नीचे की तरफ आएंगे तो साउन के नीचे आपको आप्शन मिलेगा एप्स का तो एप्स का अंदर आपको जाना होगा चलिए मैं अपने एप्स का अंदर आ जाता हूँ यह रहा एप्स का ओप्शन तो इसको एप्स को खोलते हैं तो नीचे सलाइट करोगे नीचे मिलेगा एप कलोन एप कलोन में जैसे आ जाता हो यहाँ पे तीन ओप्शन मिलता है ती रहे जो ऑप्सटन इस पर क्लिक करोगे तो आपको एड़ करने का आप्सटन मिल जाएगा और यहां से किसी भी अप्लिकेशन को आप डबल कर सकते हो एक बार आपको बता दूँप को पहले आपको setting के अंदर आना होगा setting के अंदर आप सलाइड करोगे तो आपको एक option मिले जिसका नाम हे apps in apps मिलेगा apps की अंदर आपको क्लिक कर अंदर जाना होगा अंदर जैसे जाओगे आपको ip clone का option मिलेगा ip clone इन वह आपको केल में बता देता हूं चलिए सेटिंग को ओपन कर लेना है यह रहा हमारे मुबाल का सेटिंग आपको भी अपने मुबाल का सेटिंग ओपन कर लेना है ओपन करने के दिखाये देरा सबसे नीचे एप क्लोन पढ़त संदेड करेंगे तीन UP क्लोने एटमेटिक है आप तीनों पे संप्ली क्लिक करें सबसे उन बनना सुरू हो जाएगा और इसकी नीचे करने का option दिया है तो आप वहां से एड़ कर सकते हो एड़ करके आप नए नए अप्लिकेशन इसके अंदर ले सकते तीन के अलावा बढ़ा सकते हो दोस्तों यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब की कीजिए और सेड कीजिए दस्तों मिलते हैं नेस्ट वीडियो में थैंक यू सो मच